तो miui 13 आज इंडिया में लॉन्च होने वाला है और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएं कि अगर आपके पास कोई ओल्ड डिवाइस है जिसमें अभी miui 12.5 रन कर रहा है और उसमें आपका कुछ इंपॉर्टेंट डेटा है तो उसे आप कैसे miui 13 यानी कि अपने न्यू डिवाइस में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखना होगा। चैनल पर नए आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर कहीं से भी पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अब बहुत लोगों का मन में सवाल रहा है कि भाई हमें डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए ये वीडियो देखने की ज़रूरत क्यों है। हम लोग कोई भी शेयर ऐप यूज़ करके डेटा वगैरह को ट्रांसफ़र कर सकते हैं बहुत ही ईजी तरीके से। जी हाँ, बिल्कुल सही है कि आप कोई भी थर्ड पार्टी शेयरिंग ऐप से ईजिली अपने डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं old phone से new phone में। बट आपके फ़ोन में जितने भी इंपॉर्टेंट मैसेज है, कॉल्स है, वो सभी के सभी ट्रांसफ़र करने भी बताऊँगा। आइए कैसे करना मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको आना है यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर पे। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है mi mover. ये जो एप्लीकेशन है आपके old phone और new phone दोनों में ही होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देख सकते हैं मेरे पास जो डिवाइस है ये है Redmi Note 8 और इसमें भी miui 12.5 रन कर रहा है और ये है Redmi Note 10s जिसमें अभी miui 13 नहीं मिला है, बट इस महीने के एंड में आपको Redmi Note 10s में miui 13 देखने को मिल सकता है। अब इस एप्लीकेशन को दोनों डिवाइस में डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद इसे ओपन कर लेना है। अब ओपन कर लेने के बाद आपको कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। अगर आप old phone से डेटा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो I am sender पे क्लिक कीजिए और इस तरह से आपका पासपोर्ट के लिए पूछेगा तो आपको यहाँ पे पासपोर्ट टाइप कर देना है। यहाँ पे इस तरह से कनेक्शन के लिए बोलेगा और आपके new phone में आपको सिंपली यहाँ पे I am रिसिप्टर पे क्लिक करना और इस तरह का बारकोड आपको देखने को मिलेगा। और अगर आपका old phone new phone को डिटेक्ट नहीं कर पाता है तो सिंपली यहाँ पे इस तरह से क्लिक कीजिए और थोड़ा सा वेट कीजिए। थोड़े टाइम बाद यहाँ पे आपका new phone देखने को मिल जाएगा। सिंपली यहाँ पे क्लिक करना और यहाँ पे आप देख सकते हैं कनेक्टिंग लिखाया है, इस तरह का एक कनेक्ट होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको new phone को यहाँ पे इस तरह से रख देना है और old phone में जितने भी डेटा वगैरह है वो सभी के सभी यहाँ पे शो हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका टोटल कितना जीबी डेटा है अपने old phone में वो आप देख सकते हैं। इसी के साथ कितना टाइम लगेगा इन सभी डेटा को ट्रांसफर करने के लिए। उसके बाद यहाँ पे आप चॉइस कर सकते हैं कि आपको क्या क्या चाहिए। इमेज चाहिए, उसके बाद आपको message, contacts and call history चाहिए तो भी आप कर सकते हैं। इतना ही नहीं, यहाँ पे ऑडियो, वीडियो और जो भी डॉक्यूमेंट है वो सभी के सभी यहाँ पे ट्रांसफर कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात है सिस्टम ऐप डेटा को भी आप इजीली ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी कि जितने भी आप एप्लीकेशन वगैरह यूज़ किए हैं वो लास्ट यूज़ आपका न्यू डिवाइस में ट्रांसफ़र हो जाएगा। इसीलिए मैं बोल रहा था कि भाई ये वीडियो आपको देखना ज़रूरी है। अब इनमें से आपको जो भी चीज़ें new phone में आपका ट्रांसफ़र करना है वो आप इजीली कर सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं डॉक्यूमेंट, सिंपली यहाँ पे सेंड मारना है, उसके बाद यहाँ पे गॉट it मारना है। देखिए इस तरह से ये सेंड होगा और इस तरह से आपको देखने को मिल जाए कि भाई old phone से आपका इस तरह से डेटा वगैरह सेंड हो रहा है। अब ये जो ट्रिक है ये सभी xiaomi smartphone में वर्क करता है। हाँ, मैं भी अगर आप इसे दूसरे कोई फ़ोन में ट्राई करना चाहते हैं जैसे Realme to Xiaomi, Xiaomi to Samsung, Samsung to Vivo, तो आप ट्राई कर सकते हैं। बट मैं श्योर नहीं हूँ कि भाई ये चीज़ वर्क करेगा। तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना है कि ये दूसरे फ़ोन में भी सक्सेसफुल यहाँ पे वर्क करता है या नहीं। तो ये था आज के इस वीडियो में कि आप old phone से new phone में डेटा को कैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो बस इस वीडियो में बस इतना ही। आगे और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर कहीं से भी पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। Thank you.